हालो दोस्तों मैं हर्शुता और आप देख रहे हैं ट्विंस मैं वल्ल अभी आपको बहुत सारे वीडियो मिल जाएंगे कि सूरिग्रेहन आएगा तो क्या करना चाहिए चंद ग्रेहन आएगा तो क्या करना चाहिए और मैंने खुद भी एक-डो वीडियो बनाई हैं अगर आप देखना चाहते हैं तो प्लीज देख लीजे लेकिन एक चीज में आप लोगों साथ यही बोलना चाहती हूं कि जितनी भी गर्वति महिला है उनको कोई चीज़े मना की जाती हैं कि यह चीजे नहीं करनी है तो उनके दिमाग में कहीं न कहीं यह कोशन तो जरूर आता कि हम लोग को बिना logic किसी चीज़ को समझ नहीं आता हैं जिसे अंदिविश्वास कह लीजे या उनका विश्वास कह लीजे बड़े लोगों की बहुत सारी मानेता हैं और सब की अपने घर के अंदर भी बहुत सारे rules regulations होते हैं जिसे हमें follow करना चाहिए या नहीं करना चाहिए यह depend करता है आपके उपर लेकिन जो सबसे most important जो चीज होती है यह सूरे ग्रहन चेंद ग्रहन जैसे चीज़ों में कि आप कितना जाधा comfortable है अपने health को लेके आपके बेबी के साथ सब कुछ ठीक तो है आप ठीक तो है उसके बाद ही आप अपने हिसाब से कुछ rule regulation थोड़ा सा modify करके follow कर सकते हैं और देखिए मैं follow करने की बात आपको इसलिए भी बोल रही हूँ क्योंकि देखिए बड़े लोग है अगर उनकी बात को रख लिया जाएगा तो इसमें भी कोई हर्स नहीं है लेकिन हाँ शर्त यही है कि आपको अपने comfortability का पूरा ध्यान रखना पड़ क्योंकि देखिए आपका बच्चा अभी आपके लिए काफी important है तो रही पात इस curiosity की हम लोग science related जोतने भी लोग है सारे लोग logic को follow करते हैं क्योंकि देखिए आज कल कोई भी ऐसा इंसान नहीं है जो कि अंधिविश्वास में आके यह सारे चीज़े को मान ले उसके मन में यह question होता ही होता है कि ऐसा क्यों होता है तो यह questions बहुत सारे लोग एक दूसरे से पूछते होंगे अपने बड़े लोगों से पूछते होंगे और finally मैंने भी पूछा और बहुत पहले ही पूछ लिया था लेकिन पहले तो लोग बताने से एकत्राते हैं कि छोड़ो क्या ब बूल जाएए बस जो मैं इतना कह रही हूं वही कर लिजे आपके पास सिर्फ यही आंसर मिलता है और जो आप एंसर की नीड आपको लगती है वह आंसर आपको नहीं मिलता है तो आज की वीडियो में मैं आपको यही बताऊंगी कि इसके पीछे सच्चाई क्या है आपको क् तो सबसे पहले जो हमारे बड़े लोग हैं उनके हिसाब से जो उनके भी बड़े लोग उनके भी बड़े लोग उनके भी बड़े लोग बहुत सारे लोग उनको यही बताये थे कि गर्वती महिलाओं को किसी भी तरह की काटने सिलने या चुबने जासे चीजों का इस्तमा करती हैं उनके बच्चे में कुछ उनके अंग थोड़े से खराब होने की चांसेज बनते हैं मेभी कुछ भी हो सकता है मेभी वो छोटा रूप ले सकता है या बड़ा रूप ले सकता है और बहुत सारे लोगों को आपने देखा भी होगा कि बाइबर्थ ये डिफेक्ट पहल क्या सोचोगे कि आपकी बच्ची के लिए किसी तरह का कोई नुकसान ना हो तो आप उनकी बातों को थोड़ा फॉलो भी कर लिजे तो इसमें कोई हर्ज नहीं है लेकिन मैंने शुरू में ही आपको बताया कि जो जरूरी चीज है वो है आपका कमफर्टीबल होना आपकी अब को खड़ा रहना है तो क्या आप लॉजिकली ऐसा मानते हैं कि आप सूतक समय से लेके जब तक रहन इंड ना हो आप खड़े हो मतलब इतना पॉसिबल तो नहीं हो सकता है क्योंकि एक प्रिग्नेंट लेडी को टाइम टू टाइम पे रेस्ट जरूरी है और जैसे पहल और आप खापी नहीं सकते हैं तो आपको एवरी टू आवर धाय घंटे तक आपको कुछ न कुछ खाना होता है तो आप जो भी उपाए जैसे मैंने बताया था तूलसी का पत्ता आप रख लीजे उनके हिसाब से भी कुछ चीजे अपनाईगे लेकिन अपने कोई defects ना आए इसलिए वो चीजे फॉलो करती हैं लेकिन शर्त यही है कि आपका comfortable होना काफी जादा जरूरी है और जैसा मैंने उपाई के तौर पे आपको बताया था कि अगर आप लेटना चाहते हैं तो आप बेशक करिए क्योंकि इतने दिर तक खड़े रहना आपकी लिए सही नहीं है पाई के तौर पे मैंने आपको यह बताया था कि अपने हाइट के अकॉर्डिंग एक धागे को ले लिजे और उसे सेलो टेप की मदद से दिवार पे चिपका दीजे वो स्टैंडिंग पोजीशन पे होना चाहिए और आप उसे कर लेते हैं तो एक तरह से उनका कोई मन की बात रह जाएगी आपके मन में भी संतोष हो जाएगा और आप बैट वगरा सकती हैं और रही बात अगर धागे में किसी तरह का गांट नहीं होना चाहिए और या तो आप डंडे को भी खड़ा कर सकते हैं ऐसा माना जाता है कि आपके बिहाफ में वो धागा या फिर वो डंडा स्टैंडिंग पोजेशन पर है तो सबसे जो जरूरी चीज है आपका और आपकी बच्चे का अच्छे से रहना कमफर्टेबल रहना हेल्दी रहना तो आगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा है तो इसे शेयर करिएगा उन लोगों के साथ जिसे इस वी Twins My World